तो प्यारे विजारतियो, S.W. Children Academy रावला के शिक्षन सिल्दान में आप सभी का स्वागत है, तो कल हमने एक विडियो देखा था कछ्या 10, विशे समाजिक विज्ञान का अधायर 1, स्वर्मिम भारत में हम पढ़ाई थे, सारे के सारे सोड़ा महाजन्पदों के बारे में बाद कर लिए होंगे, अब आज हम बात करते हैं, हमारे राजस्थान में कौन से जन्पद है, देको जन्पद से क्या बने, माहा जन्पद कितने थे, सोड़ा थे, अब राजस्थान में जन्पद कौन कौन से उनकी बात करेंगे, ये पार्ट नमबर 2 हो जाएगा आपका, पहले पार्ट में आपको माहजन्पद बता दिये, दूसरे पार्ट में क्या हो जाएगे, राजस्तान के जन्पद, अब राजस्तान के जन्पद कैसे विक्सित होए, तो ध्यां रखना पंजाब, जो राजे है पंजाब के अंदर जाती थी, सीवी, मालव, वै अरजुनायन, यह क्या थी जातियां थी, तारट भी थी, पंजाब के अंदर रहती थी, अब क्या हुआ पंजाब में, यानि हमारे बारत के हिंदुस्तान के 99% चेतर से हमेश्या विदेशी आते थी इस चेतर से, और आए कौन यूनानी आये, यूनानीयों का आक्तरमन हुआ, जैसे नाम स सुनाव अपने शिकंदर, शिकंदर बागेरा बहुत सारे यूनानी आयते, उनका आतरण हुआ इस पंजाब चेतर में, और पंजाब से जातिया थी, सीवी, मालाव और अरजुनाई, यह भागतर हमारे राजस्थान में आगे, अब भागतर कहा का आई, यह मालाव तो यहां पर युनामी आकर्मन के कारण यह ब्रक्तर यहां से भाग गई और अलग अलग छेत्रों में विक्षित हो गई अब शीवी का एक जन्पद बन गया मालव का एक जन्पद गया अर्जुनन लेकिन हमारे राजस्तान में कौन सा था शीवी जन्पद अब देखिए आगे की बात कि हमारे राजस्तान में कौन-कौन से जन्पद होई और राजस्तान में पहला जो जन्पद आता है उसका नाम आता है जांगल जन्पद और यह जांगल जन्पद किस छेत्र में था महा भारतकाल में जोदपूर और पीका निया जोदपूर में बी कि करेंगे तो ज्ञाद को लावा आपको ज्यान के जांगलने आपको क्या कहते थे जांगंधर-बादिशा के ते टे उनका जो जणड़ा था जंडा, जैसे आद हमारा तिरन का जंडा अलग अलग परतीक है, तो बीकानेर के साहसक अपने आपको जंड़णदर बादिशा कहते थे, और इनके जंडे में जो परतीक जिने था वो लिखा हुआ था, जै, जंड़णदर बादिशा लिखा हुआ था, यह बहुत उसकी राजदानी वो थी ऐए छंब्र पूर उनसी ऐइचेट्र पूर इसकी रानता नहीं ती और आई Чтоत्र पूर आज वोक्व storms अब क्या कहते है ना वर अभफ आ जो हमारा ला ला हृइड़ा है और आप डाशाय कियोने का प्राच NewTR तो egy कुम सा ऊब जंपन हो गया जांगल जोदपूर और बीका निर का क्यों अपने को क्या कlando भाश्या क्या थे अरु जो राज चिने हैं था जंडा था जंडा कर जो राज चिंस पिर आता है आस बातर पिरतर आठाक कर आपकं किता अध्यर हुख मतारत वर्य सुख narc जन्पद गने गया पहले क्या था ये इसकी राजदा निक्या थी विराठ नगर अब इसको क्या कहते हैं बिराठ कहा जाता है अब ये पूछें कि ये च्छेतर कुंसा है तो मत्रस्य जेपुर के आसपास जेपुर के आसपास का छेतर था बनना सा मतस्य है यहां पे महाबारत काल का महाबारत काल वैर मोरे के अवस्य मिलते हैं महां बार पकाल किये और है, मुरे के अउफिस ना मिलते है, इस मतस्य में मिध्य है भार्णा, इसके रवादे को यहां पे सहाज नाम का एक राजा था, सहाज नामक सासक ने, सहाज नामक सासक ने, चेदी वे इस मतश्य दोनों पर अधिकार कर लिया कोई एक राजा आया सहाद नामग सासक ने चेदी और मतश्य पर अधिकार कर लिया और अंति में जाकर ये दोनों किसमें मिल गए? मगद में मिल गए पहले अंग में मिलते हैं और बाद में मगद में मिलेगे उसके बाद में बड़े के मगद तो यह कौन सा हो गया आपका मतस्य है यह कौन सा हो गया जांगल हो गया और मतस्य में एक बिंदु सार सासक आएगा आगे बिंदु सार से बाद की जानकारी मिलती है कि यारगणा विंदु सार आपने नाम चुनबा मोरे समराट असोग की पिता थे विंदु सार उससे बाद-बाद की जानकारी का मिलती है मतस्य से मिलती है अब तीसरा जनपत देखिए कौन सा है तीसरा जनपत हमारे राजस्तान में वह भी क्या था एक महाजनपत था लेकिन कुछ ही भाग के उसके सूर सेंद यह माजनपत का राजस्तान में अलवर का चेतर बदपुर का चेतर दोलपुर का चेतर प्रोली का चेतर यह चेतर आया सूर सेंद जो पहले जनपत था राजस्तान के कौन-कौन से जिले चेतर थे अलवर बर्दपुर दोलपुर क्रोली के चेतर इसमें क्या थे समले के एक्जाम में आपके पसर आजे ना कि सूर सेंद चेतर में राजस्तान के कौन से जिले समले थे बर्दपुर और आते हैं जैसे आठ्कों बता रेता हूं माम खुद का क्यापता है अपने तो इंदी में सूर्सें लेते हैं उनकी बासा अरग थी तो इन्होंने इसको कहा सूर से लोई सूरसें नहीं नाम दिया, उन्होंने कहा कि एक सूरस नहीं छेटर था और उसकी राजदायी में थो रहा था, उर हम क्या कहते हैं, सूरसें, सूरसें की राजदाई याहाँ पे कौन सा वह कौन सा यादव ओंस और आ तक सब्स का मतलब आ देगा शरी achieving जी का वहल संगर साच यादव पर पर में आएगा शरी इस मेंद आपको यह तो ऐक योगे एक अब शिवी जो भी हमने बात कही है स्पाट किली है वो सीवी देखिए राजस्थानी सीवी जनपद मेवाड़ छेतर में जाती थे पहले तो मेवाड़ छेतर में आई अंजाब से बालतर मेवाड़ में आई पहले देखोए सिपक्र तया चार चार से छे शेot आट होगे, आट होते होते हैं, इस सिवी की राजदनी थी, वो थी शिवपुर, राजदनी कॉनसी थी, शिवपुर पाकिस्तान में आजत्वाइब, शिवपुर जो पेशावर वगेर छित्ते है न, वहां राजदनी है। इस शीवी का एक राजा सुसीन में दस राजाओं के युद्में इने हराया छीवाजा सुसीन ता उसने दस राजा एक साथ युद्में करने आगे थे उनको हरा दिया था इस जाती के लोगोंने, तो ही ने ही तो इस ध्या रखना, मेवाड चेत्रवी, बार में, अब ध्या रखना यह तो स्यूपुर पाकिस्तान वाडिया, इधर एक राजदानी और थी, मेवाड में इसकी राजदानी थी राजदानी वो थी नगरी, नगरी कहा पे है, ती इसका विस्तार कांसे था उत्तर पस्चिम से लेकर दक्षिण पूरो तक था तो ये बातें सारी राजस्तान में जन्पद की होगी पारटू में कौन कौन से पढ़े हमने जांगल, मतुरा, सूर्षें और शीवी अब इसके बाद में पढ़ेंगे जो सोड़ा महा जन्पद में जो मदद है, सबसे ताकतवार मदद उस मदद पर मोर्य, समुराट, भुप्त वगेरा सारे सासर कैसे आएके उनके बारे में चर्चा आपने अगले वीडियो में करेंगे अगला टॉप्क हंगा मोर्य वस दबते हैं